नमस्कार दोस्तों, मैं मिथुन एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का the educator के प्लेटफॉर्म पे, जहां पे आज के टॉपिक में हम लोग राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति से जुड़े 60 एमसीक्यू डिस्कस करने वाले हैं, जो आने वाले सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे। इसलिए आप लोग इसका इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और अगर वीडियो आप लोग को पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा, और अगर आप चैनल में नए हैं तो उसको subscribe कीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन दिया हुआ है कि रामनाथ कोविंद कितने नंबर के राष्ट्रपति हैं। ठीक है, यानी अभी प्रेजेंट में जो भारत के राष्ट्रपति हैं वो रामनाथ कोविंद जी हैं, तो उनका पूछा गया है क्रमांक कि वे व्यक्ति के तौर पे कितनवें नंबर पे राष्ट्रपति बने हैं। तो ऑप्शन देखिए, तेरहवां है, चौदहवां है, पंद्रहवां है और सोलहवां है। तो देखिए तेरहवां में क्या है कि तेरहवें नंबर के जो राष्ट्रपति थे वो प्रणब मुखर्जी थे। ठीक है, और प्रणब मुखर्जी के बाद रामनाथ कोविंद जी राष्ट्रपति बने, यानी ये इनका ऑर्डर हो जाएगा चौदहवां। तो हम लोग का राइट आंसर होगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि राष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन कौन भाग लेता है। ठीक है, तो देखिए ऑप्शन क्या है, संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य और दिल्ली पांडिचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। तो संसद के राष्ट्रपति का जो निर्वाचन होता है चुनाव में, वो संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित और राज्य विधानसभा के निर्वाचित और दिल्ली पांडिचेरी का निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं, यानी इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर हो जाएगा। ठीक है, और राष्ट्रपति के चुनाव में जितने भी मनोनीत सदस्य होते हैं वो भाग नहीं लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे जो निर्विरोध जिनका निर्वाचन हुआ था। तो भारत के प्रथम राष्ट्रपति वही थे, नीलम संजीव रेड्डी थे, जिनका निर्वाचन निर्विरोध हुआ था और ये 1977 में निर्वाचित हुए थे। ठीक है, अब देखिए ऑप्शन दिया हुआ है, पहला में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, तो ये भारत के फर्स्ट प्रथम राष्ट्रपति थे, और जाकिर डॉक्टर जाकिर हुसैन जो थे ये भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति थे। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में है कि राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित सभी विवादों की जांच व फैसले कौन ले सकता है, कौन करता है। तो राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित जितने भी विवाद होते हैं उस पर जांच करने का और फैसला करने का अधिकार जो है वो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के पास है, यानी ऑप्शन नंबर फोर राइट। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, इसके पहले देखिए कि इससे पहले हम लोग टॉप फिफ्टीन ईडियम्स का वीडियो जो है अपलोड कर चुके हैं, जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगर उस वीडियो को नहीं देख पाए हैं तो वो कमेंट सेक्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति पद के चुनाव में न्यूनतम उम्र सीमा कितनी होती है। तो ऑप्शन है twenty five, thirty five, forty five, thirty two. तो यहाँ पे देखते हैं हम लोग ट्वेंटी फाइव जो है वो लोकसभा के सदस्य के लिए न्यूनतम आयु सीमा है, यानी पीएम बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा जो है वो ट्वेंटी फाइव होता है और राष्ट्रपति के लिए थर्टी फाइव ईयर्स होता है, यानी option number two right answer. Next देखिए, नेक्स्ट में है संविधान के किस भाग में राष्ट्रपति के बारे में उल्लेख किया गया है। तो देखिए भारत के संविधान में टोटल भागों की संख्या जो है वो ट्वेंटी टू है, ठीक है, और उस पूछा गया है कि वो किस भाग में राष्ट्रपति का उल्लेख है। तो देखिए ऑप्शन भाग फोर जो दिया गया है इसमें राज्य के नीति निर्देशक तत्व के बारे में बताया जाता है, और भाग फाइव जो है इसमें संघ के बारे में बताया जाता है। तो और राष्ट्रपति का जो है वो भाग फाइव में ही होता है। ठीक है, राष्ट्रपति के बारे में जो उल्लेख है वो भाग फाइव में ही है, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में है कि भारत का राज्य का प्रमुख कौन होता है? तो भारत राज्य भारत राज्य का प्रमुख जो है वो राष्ट्रपति होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है राष्ट्र की एकता और अखंडता का प्रतीक कौन होता है? तो राष्ट्र की एकता और अखंडता का प्रतीक राष्ट्रपति होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में है कि राष्ट्रपति पद की शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है? तो राष्ट्रपति पद की शपथ जो है वो भारत के मुख्य न्यायाधीश यानी C J I, chief justice of India द्वारा दिलाई जाती है। वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति जो हैं वो हैं एस ए बोबड़े, यानी इनका नाम है शरद अरविंद बोबड़े। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रपति का वेतन कितना होता है? तो राष्ट्रपति का वेतन जो है अभी प्रेजेंट में वो पाँच लाख होता है। तो इसका राइट आंसर हो ऑप्शन फोर। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में है कि भारत में एक व्यक्ति कितनी बार राष्ट्रपति पद के लिए निर्वाचित हो सकता है? ऑप्शन है एक बार, दो बार, पाँच बार या कोई सीमा नहीं है। तो देखिए राष्ट्रपति का निर्वाचन जो होता है वो वो एक व्यक्ति जो है भारत में जितनी बार चाहे वो निर्वाचित हो सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर हो जाएगा, यानी इसमें कोई सीमा नहीं है। और इधर देखिए अब अमेरिका जो है, अमेरिका में एक व्यक्ति जो है वो सिर्फ दो ही बार राष्ट्रपति बन सकते हैं और भारत में इसकी सीमा नहीं है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में है राष्ट्रपति पर संविधान के उल्लंघन करने पर महाभियोग चलाकर हटाया जाता है, वो किनके द्वारा हटाया जा सकता है? यहाँ पे पूछा गया है कि किसके द्वारा हटाया जा सकता है। तो देखिए राष्ट्रपति पर अगर संविधान का उल्लंघन करते हुए पाया जाता है तो उन पर महाभियोग लगा के उनको हटा दिया जाता है। तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि महाभियोग किनके द्वारा लगाया जाता है, तो महाभियोग जो है वो संसद द्वारा लगाया जाता है, यानी option number three right answer. Next देखिए, नेक्स्ट में है कि राष्ट्रपति के महाभियोग में कौन कौन भाग लेता है। ठीक है, पहले क्वेश्चन देखे थे कि राष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन कौन भाग लेता है, है ना, और इसमें पूछा गया है कि उनका महाभियोग में कौन कौन भाग लेता है। तो राष्ट्रपति के महाभियोग में जो है वो संसद के दोनों सदनों के नामांकित सदस्य, यानी मनोनीत सदस्य और निर्वाचित सदस्य, नामांकित के अंदर दोनों आ गया। ठीक है, और जबकि निर्वाचन के टाइम सिर्फ निर्वाचित सदस्य ही भाग लेते थे। और विधानसभा के नामांकित सदस्य, दिल्ली पांडिचेरी विधानसभा के सदस्य और उपयुक्त सभी। तो देखिए महाभियोग में ये लोग भाग नहीं लेते हैं, ठीक है, वो सिर्फ संसद के दोनों सदनों द्वारा ही उनका पर महाभियोग चलाया जा सकता है। तो राइट आंसर ऑप्शन वन।
नेक्स्ट है, राष्ट्रपति के महाभियोग में कौन भाग नहीं लेता है? देखिए पिछला क्वेश्चन में था कि कौन भाग लेता है, इसमें पूछा है कौन भाग नहीं लेता है। तो देखिए संसद के दोनों सदन तो के सदस्य तो भाग लेते हैं, यानी इस क्वेश्चन के लिए तो रॉन्ग राइट आंसर है नहीं। अब देखिए राज्य विधानसभा के निर्वाचित और दिल्ली पांडिचेरी विधानसभा के सदस्य, यानी ये दोनों भाग नहीं लेते हैं, तो इसमें वही पूछा है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर, यानी दो तीन दोनों। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कि भारत राष्ट्रपति पद के रिक्त होने पर कितने महीने के भीतर चुनाव कराना चाहिए? तो राष्ट्रपति का पद अगर रिक्त हो जाता है तो वो छः महीने के अंदर उसमें चुनाव कराना पड़ता है, तो right answer option four. Next question, next question है कि राष्ट्रपति का पद रिक्त होने पर कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कौन कार्य कर सकता है? तो अगर राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाता है तो कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में उपराष्ट्रपति कार्य करते हैं, यानी ऑप्शन नंबर थ्री। और इसका अनु उल्लेख जो है अनुच्छेद सिक्सटी फाइव में किया गया है, जो आगे चल के उसको डिटेल में बताएंगे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कि राष्ट्रपति का पद रिक्त होने पर कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में उपराष्ट्रपति कार्य करते हैं, और यदि उपराष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए तो कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कौन कार्य करेंगे? तो वो जो है वो प्रधानमंत्री ऑप्शन है, स्पीकर है, लोकसभा के मुख्य न्यायाधीश है और दिल्ली उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन थ्री हो जाएगा, यानी भारत के मुख्य न्यायाधीश। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कि भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश का नाम बताइए जो कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर चुके हैं, जिन्होंने कार्य किया है। तो उनका राइट आंसर होगा जस्टिस दीपक मिश्रा, ऑप्शन दिया हुआ है justice H K Kania, justice M Hidayatullah या नन ऑफ this. तो देखिए इसका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा option three, justice M Hidayatullah. ठीक है, ये कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर चुके हैं। और यहाँ पे देखिए ऑप्शन टू जो है वो एच जे कानिया जो है वो भारत के फर्स्ट सी जी आई, ठीक है। और लेकिन इस क्वेश्चन का जो हम लोग का राइट आंसर ऑप्शन थ्री होगा, यानी एम एम हिदायतुल्ला, जो बा, बा आगे चल के वो उपराष्ट्रपति भी बने थे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट दिया है कि लोकसभा को विघटित कौन कर सकता है? तो लोकसभा का विघटन जो है वो राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है, यानी option number one. Next question देखिए, नेक्स्ट में है कि संसद के संयुक्त अधिवेशन को कौन बुला सकता है? यहाँ पे बुला होगा, ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, यानी राष्ट्रपति द्वारा बुलाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि प्रत्येक नए चुनाव के बाद तथा प्रत्येक वर्ष संसद के प्रथम अधिवेशन को कौन संबोधित करता है? तो प्रत्येक चुनाव के बाद और प्रत्येक वर्ष संसद के प्रथम अधिवेशन को राष्ट्रपति द्वारा संबोधित किया जाना है। इसका right answer option four. Next question देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि केंद्रीय बजट को संसद के समक्ष कौन रखता है? तो केंद्रीय बजट को संसद के समक्ष राष्ट्रपति द्वारा रखा जाता है, यानी option number two. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि अंतर्राष्ट्रीय संधि और समझौते किनके नाम पे किए जाते हैं? तो राष्ट्रपति के नाम पे किए जाते हैं, यानी ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में है कि भारत के सैन्य बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो भारत के सैन्य बलों का जो सर्वोच्च सेनापति होते हैं वो राष्ट्रपति होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर वन। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि राष्ट्रीय आपातकाल किस अनुच्छेद द्वारा लागू किया जाता है। तो देखिए राष्ट्रीय आपातकाल जो का जो है उसका अनुच्छेद का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है उसका उल्लेख उसके बारे में पूछा गया है। तो देखिए ऑप्शन दिया है three seventy, three sixty, three fifty two, three fifty six. तो देखिए सबके बारे में डिटेल में समझते हैं। तो ये थ्री सेवेंटी जो है ये किसी राज्य को विशेष राज्य का दर्जा दिया जाता है इसके द्वारा, ठीक है, जो कि पीछे हम लोग देखे होंगे कि ये जम्मू कश्मीर को जो है वो तीन सौ सत्तर के आधार पे एक विशेष राज्य का दर्जा दिया गया था, जो पिछला साल दो हज़ार उन्नीस में उसको हटा लिया गया, ठीक है। तो ये ये तो पूछा नहीं गया है, राष्ट्रीय आपातकाल पूछा है तो ये तो होगा नहीं। अब देखिए तीन सौ साठ जो है, तीन सौ साठ का उल्लेख जो है वो वित्तीय आपातकाल के लिए किया जाता है, तो ये भी नहीं होगा। तीन सौ बावन जो है वो राष्ट्रीय आपातकाल के लिए अनुच्छेद द्वारा जो लागू किया जाता है और या इसका जो उल्लेख है वो तीन सौ बावन में है, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में है कि वित्तीय आपातकाल किस अनुच्छेद द्वारा लागू किया जाता है। तो देखिए पीछे पीछे पिछला वीडियो में देखे कि तीन सौ साठ के द्वारा वित्तीय आपातकाल का उल्लेख है, ठीक है। और बाकी देखिए ऑप्शन ये जो थ्री वन फोर्टी थ्री दिया हुआ है इसके द्वारा राष्ट्रपति जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट से सलाह लेने की शक्ति के बारे में उल्लेख है, यानी ये जो है राष्ट्रपति का शक्ति के बारे में बताया जाता है। थ्री थ्री फिफ्टी सिक्स जो है वो स्टेट इमरजेंसी, जब राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है तो उसका जो उल्लेख किया गया है वो तीन सौ छप्पन में किया गया। और तीन सौ बावन तो अभी बताया ये नेशनल इमरजेंसी का है, जो कि सिर्फ एक ही बार, ये थ्री फिफ्टी टू जो है अभी तक इंडिया में सिर्फ एक बार नाइनटीन एटी फोर में लगाया गया था, जो कि उस टाइम इंदिरा गांधी के सरकार द्वारा लगाया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति शासन किन राज्य किस अनुच्छेद द्वारा लागू किया जा सकता है। तो राष्ट्रपति शासन जो है वो तीन सौ छप्पन द्वारा लागू किया जाता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। और इसी इसी से जो रिलेटेड एक क्वेश्चन आप लोगों को पूछ ले रहे हैं, जो आज के आज के ही वीडियो के लास्ट में आप लोग को बताएंगे। अगर आप लोगों को पता है तो अभी वीडियो को पॉज करें और कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करें। तो देखिए इससे राष्ट्रपति शासन जो स्टेट में लगाया जाता है उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आप लोग बताइए कि सबसे ज़्यादा बार राष्ट्रपति शासन किस स्टेट में लगाया गया, ठीक है। ये आप लोगों को अभी कमेंट करके बताना है। और दूसरा क्वेश्चन भी पूछ ले रहे हैं इसी से जुड़ा हुआ, वो जो है कि सबसे पहले राष्ट्रपति शासन किस स्टेट में लगाया था, ठीक है, सबसे पहले जो किस स्टेट में लगाया गया था। अगर आप लोगों को इसका आंसर पता है तो अभी कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करें, फिर आगे वीडियो देखें। अगर अगर नहीं पता है तो वीडियो के अंत तक इसके बारे में आप लोगों को बता देंगे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में है कि भारत प्रथम प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थे, भारत के प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थे। तो देखिए ऑप्शन है मीरा कुमार। तो मीरा कुमार जो है प्रथम महिला लोकसभा स्पीकर हैं, ठीक है। मीरा कुमार जो है वो लोकसभा के प्रथम महिला स्पीकर थे। और सरोजिनी नायडू जो हैं वो प्रथम राज्यपाल थी, यानी महिला राज्यपाल जो फर्स्ट लेडी थी वो सरोजिनी नायडू थी। लेकिन यहाँ पे राष्ट्रपति के बारे में पूछा गया तो प्रथम महिला राष्ट्रपति जो है वो प्रतिभा देवी सिंह पाटिल थी, यानी option number three right answer. Next देखिए, नेक्स्ट में है कि प्रथम उपराष्ट्रपति का नाम बताइए जिनका निधन उनके कार्यकाल के दौरान हुई थी, ठीक है। तो प्रथम राष्ट्रपति जो थे जिनका निधन उनके कार्यकाल के दौरान हुई थी वो थे डॉक्टर जाकिर हुसैन, ठीक है। और इन्हीं के निधन के बाद उपराष्ट्रपति कार्यवाहक रूप में कार्य किए थे वी वी गिरी, ठीक है। और जब वो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेने के लिए वो जो उपराष्ट्रपति पद से इस्तीफा देना पड़ा तो उसी टाइम एम हिदायतुल्ला जो पीछे बताए वो फर्स्ट सीजेआई थे जो राष्ट्र कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किए थे, वो इसी टाइम किए थे। और इनकी मृत्यु जो हुई थी वो 1969 में हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि राष्ट्रपति चुने जाने के लिए योग्यताओं का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है, ठीक है। तो राष्ट्रपति की चुनाव में कुछ योग्यताएं होती है तो बोला गया है कि उसकी योग्यता का उल्लेख जो है वो किस अनुच्छेद में किया गया है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, अनुच्छेद 52, अनुच्छेद 55, अनुच्छेद 58, अनुच्छेद 61। तो देखिए अनुच्छेद 52 जो है इसमें भारत के राष्ट्रपति के बारे में बताया गया है, यानी भारत में जो राष्ट्रपति होंगे उसके बारे में उल्लेख 52 में है। और 55 जो है ये राष्ट्रपति के चुनाव का तरीका बताया जाता है, इससे राष्ट्रपति के चुनाव का जो तरीका है वो 55 द्वारा बताया जाता है। और पूछा गया है राष्ट्रपति की योग्यता का उल्लेख, तो 58 जो है वो राष्ट्रपति की योग्यता बताया जाता है, ठीक है। यानी हम लोग का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। और 61 जो है ये महाभियोग जो चलाया जाता है राष्ट्रपति पे उसके बारे में उल्लेख है 61 में, लेकिन योग्यता का उल्लेख जो है वो 58 में है, यानी right answer option three. Next देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि उपराष्ट्रपति राज्यों की परिषद का पदेन सभापति होना किस अनुच्छेद में उल्लेखित है। उपराष्ट्रपति जो हैं वो राज्यों के परिषद के पदेन सभापति होते हैं, तो उसका जो उल्लेख है वो किस अनुच्छेद में है वो हम लोगों को बताना है। तो देखिए ऑप्शन जो है 61, तो अभी पिछला भी क्वेश्चन में बताया कि 61 जो है उसमें राष्ट्रपति का महाभियोग के बारे में बताता है, ठीक है। और देखिए 65 जो है वो जब राष्ट्रपति का पद रिक्त होता है तो उपराष्ट्रपति जब कार्यवाहक रूप में कार्य करते हैं, कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में जब कार्य करते हैं तो उसका उल्लेख आर्टिकल 65 में किया गया है। और 64 जो है ये हम लोग का राइट आंसर होगा। 64 में राज्यों के परिषद के सभापति के रूप में बताया गया है, तो ये हम लोग का राइट आंसर हो जाएगा। और 52 तो राष्ट्र भारत के राष्ट्रपति के बारे में बताता है, ये पीछे क्वेश्चन में भी डिस्कस कर चुके हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन थ्री।
नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में है कि भारत के प्रथम निर्विरोध चुने उपराष्ट्रपति का नाम बताइए। ठीक है, अब देखिए ऑप्शन दिया हुआ शंकर दयाल शर्मा, तो ये भी निर्विरोध चुने गए थे। एम हिदायतुल्ला जो कि सीजीआई थे और कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किए थे, ये भी निर्विरोध चुने गए थे उपराष्ट्रपति। और डॉक्टर एस राधाकृष्णन ये भी निर्विरोध चुने गए थे। ठीक है, लेकिन देखिए इसमें पूछा गया कि प्रथम कौन चुने गए थे पहली बार, तो इनका निर्वाचन जो है वो 1987 में हुआ था और इनका निर्वाचन जो है वो 1979 में हुआ था और इनका एस राधाकृष्णन का 1952 में हुआ था। तो पहली बार जो है वो डॉक्टर एस राधाकृष्णन चुने गए। इनका राइट आंसर ऑप्शन थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि प्रथम राष्ट्रपति का नाम बताइए जिनका निधन उनके कार्यकाल के दौरान हुई थी। तो पीछे डिस्कस किए, देखिए डॉक्टर जाकिर हुसैन 1969 में अपने कार्यकाल के दौरान इनकी मृत्यु हुई थी और इन्हीं के बाद वीवी गिरी कार्यवाहक राष्ट्रपति बने थे और फिर वो जब चुनाव के लिए इस्तीफा दिया उन्होंने उपराष्ट्रपति से, तो फर्स्ट सीजीआई जो है इनका कार्यभार संभाला था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि उपराष्ट्रपति कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में अधिकतम कितने दिनों महीनों तक कार्य कर सकते हैं, तो छः महीना तक, option four right answer. Next question, next है कि एम वेंकैया नायडू कितने नंबर के उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति बने हैं। तो ये इस वीडियो का पहला क्वेश्चन जो था ये इसी क्वेश्चन को पूछा गया था, उसमें राष्ट्रपति के बारे में पूछा गया था और इसमें उपराष्ट्रपति पूछा गया है। ठीक है, तो अभी प्रेजेंट में जो भारत के उपराष्ट्रपति हैं वो एम वेंकैया नायडू हैं और इनका ऑर्डर, इनका जो क्रमांक है राष्ट्रपति बनने का व्यक्ति के तौर पे वो पूछा गया है। ठीक है, तो वो तेरहवें नंबर के हैं, यानी उनका जो तेरहवां स्थान है और उपराष्ट्रपति का व्यक्ति के तौर पे वो तेरहवां स्थान है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन वन। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि उपराष्ट्रपति चुनाव से संबंधित सभी विवादों की जांच का निर्णय किसके द्वारा किया जाता है। देखिए उसमें था कि राष्ट्रपति का जांच, विवाद का जांच और निर्णय कौन लेता है, तो सुप्रीम कोर्ट था, और उपराष्ट्रपति का भी सुप्रीम कोर्ट द्वारा ही किया जाता है, यानी right answer option three. Next question, next है कि भारत के राष्ट्रपति का उल्लेख किस अनुच्छेद में है। देखिए इसके बारे में पहले ही डिस्कस कर लिए हैं हम लोग, तो इसका राइट आंसर क्या होता है, ऑप्शन नंबर वन यानी फिफ्टी टू द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है कि उपराष्ट्रपति का मासिक वेतन कितना होता है। तो राष्ट्रपति का जो मासिक वेतन था वो कितना था, फाइव लाख, लेकिन उपराष्ट्रपति के बारे में पूछा गया है तो उपराष्ट्रपति का फाइव लाख नहीं होता है, वो देखिए साढ़े तीन लाख जो है वो राज्यपाल का होता है, ठीक है, और चार लाख जो है वो उपराष्ट्रपति का होता है। तो हम लोग का राइट आंसर होगा ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उपराष्ट्रपति चुनाव का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? ठीक है, तो देखिए उपराष्ट्रपति के चुनाव का उल्लेख जो है वो 54, 66, 65, 54 ये चार ऑप्शन दिया है और पूछा गया है कि उपराष्ट्रपति का चुनाव का उल्लेख किस अनुच्छेद में है। तो देखिए 54 जो है, 54 बताता है कि राष्ट्रपति का चुनाव, ये जो है राष्ट्रपति का चुनाव बताता है। ठीक है, यानी 54 जो है वो राष्ट्रपति का चुनाव के बारे में बताता है और पूछा गया इसमें उपराष्ट्रपति। तो 66 में देखते हैं, 66 जो है वो उपराष्ट्रपति का चुनाव बताता है, यानी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। और 65 के बारे में पहले डिस्कस किए कि इसमें जो है जब राष्ट्रपति का पद रिक्त होता है तो कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में जब उपराष्ट्रपति कार्य करते हैं उसका उल्लेख है 65 में और 52 में राष्ट्रपति का उल्लेख है, यानी इस वीडियो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन टू यानी 66। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में क्या है कि उपराष्ट्रपति राज्यों के परिषद का पदेन सभापति होने का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है। तो इस ये रिपीटेड हो गया इस क्वेश्चन को, इसके बारे में पहला ही पहले भी इस टाइप का एक क्वेश्चन था। तो इसका जो राइट आंसर था वो था हम लोग का ऑप्शन वन जो सिक्सटी सिक्स है, ऑप्शन टू सिक्सटी थ्री है, ऑप्शन थ्री फिफ्टी एट है और ऑप्शन फोर सिक्सटी फोर है। तो इसका राइट आंसर था आर्टिकल सिक्सटी फोर, यानी उप उपराष्ट्रपति जो राज्य के परिषद के पदेन सभापति होते हैं तो उसका उल्लेख जो है वो सिक्सटी फोर द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन में है कि राष्ट्रपति के रूप में कार्य करने के दौरान उपराष्ट्रपति राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य नहीं करते हैं, तो इस अवधि में उनके कार्यों का निर्वाह किसके द्वारा किया जाता है। तो देखिए क्वेश्चन है कि जब राष्ट्रपति का पद रिक्त होता है तो उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्यवाहक के रूप में कार्य करते हैं, तो फिर उपराष्ट्रपति का जो अपना का, काम होता है, जैसे कि वो राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य करते हैं, तो उनका कार्य जो है किन के द्वारा किया जाता है ये पूछा गया है। तो ये जो है उपसभापति यानी राज्यसभा के उपसभापति जो होते हैं उनके द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि उपराष्ट्रपति को हटाने के लिए महाभियोग की आवश्यकता नहीं होती है। देखिए राष्ट्रपति के लिए महाभियोग की आवश्यकता होती है और उपराष्ट्रपति के लिए नहीं होती है, तो इन्हें किनके द्वारा हटाया जा सकता है ये पूछा गया है। ऑप्शन है राष्ट्रपति द्वारा, राज्यसभा के पूर्ण बहुमत द्वारा और या लोकसभा की सहमति द्वारा। तो देखिए राष्ट्रपति द्वारा तो होगा नहीं, ये राज्यसभा का बहुमत होना चाहिए और लोकसभा से सहमति लिया हुआ होना चाहिए चाहिए यानी इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा, यानी टू और थ्री दोनों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में क्या दिया हुआ है कि राष्ट्रपति के क्षमादान की शक्ति का शक्ति किस अनुच्छेद में है? मतलब राष्ट्रपति का जो क्षमादान की शक्ति का उल्लेख है वो किस अनुच्छेद द्वारा किया गया है वो बताना है। तो ऑप्शन देखिए दिया हो one twenty three, seventy two, fifty six, one forty three. तो 123 जो है वो अध्यादेश के बारे में उल्लेख है। राष्ट्रपति द्वारा जो अध्यादेश लाया जाता है उसका उल्लेख 172 में किया गया है, ठीक है। और राष्ट्रपति के क्षमादान का जो उल्लेख है वो 72 द्वारा किया गया है, यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number two. Next question देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया किस अनुच्छेद द्वारा चलाया जा सकता है। राष्ट्रपति पे जो महाभियोग होता है संसद द्वारा लगाया जाता है, तो उसका जो उससे रिलेटेड जितने जो रूल हैं वो किस अनुच्छेद में उसका व्याख्या किया गया है वो हम लोग को बताना है, ठीक है। तो देखिए ऑप्शन है 60, 61, 56। तो इसके बारे में तो भी डिस्कस कर चुके हैं। ऑप्शन नंबर टू यानी इकसठ, इकसठवें अनुच्छेद द्वारा महाभियोग का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि उपराष्ट्रपति की न्यूनतम उम्र सीमा कितनी होती है। तो देखिए 25 जो पीएम के लिए न्यूनतम उम्र सीमा है और 35 जो है वो उपराष्ट्रपति के राष्ट्रपति के लिए न्यूनतम उम्र सीमा है और उपराष्ट्रपति के लिए, यानी इसका right answer option three. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि देश का दूसरा सर्वोच्च पद कौन सा होता है। तो देखिए देश का पहला जो सर्वोच्च पद होता है वो राष्ट्रपति का होता है, लेकिन इसमें पूछा गया है दूसरा, तो दूसरा जो है वो उपराष्ट्रपति का होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से सलाह लेने की जो शक्ति का उल्लेख है वो किस अनुच्छेद में किया गया है। राष्ट्रपति का शक्ति जो है वो सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले सकते हैं, ठीक है। तो उसका उल्लेख जो है किस अनुच्छेद में आर्टिकल में किया गया है वो पूछा गया है। तो देखिए वो आर्टिकल 143 में किया गया है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में है कि राष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन-कौन भाग ले सकता है, नहीं ले सकता है। राष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन-कौन भाग नहीं ले सकता है, ये भी क्वेश्चन शायद रिपीटेड हो गया है, चलिए एक बार फिर से बता देते हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा, देखिए संसद के दोनों संसद के दोनों सदनों के मनोनीत सदस्य, नहीं ये रिपीटेड नहीं है, अलग टाइप का क्वेश्चन है। संसद के दोनों सदनों के मनोनीत सदस्य, राज्य विधानसभाओं के मनोनीत सदस्य और दिल्ली पांडिचेरी विधानसभाओं के मनोनीत सदस्य, ठीक है। यानी ये इसका जो राइट आंसर भाग कौन कौन भाग नहीं ले सकता है, ठीक है। तो निर्वाचन में जो है वो संसद के जो लोकसभा और राज्यसभा के जो मनोनीत सदस्य होते हैं वो भी भाग नहीं लेते हैं, राज्य विधानसभा के मनोनीत सदस्य भी भाग नहीं लेते हैं और दिल्ली पांडिचेरी का भी मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते हैं। यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर, मतलब उपयुक्त सभी, ये सभी जो हैं वो भाग नहीं ले सकते हैं।
नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश कब जारी किया जा सकता है? तो आर्टिकल 123 द्वारा जो राष्ट्रपति जो अध्यादेश लाते हैं वो कब ला सकते हैं, कभी भी ला सकते हैं या उसका भी कुछ टाइम होना चाहिए। तो उसका देखिए क्वेश्चन ऑप्शन है, ऑप्शन दिया है कि जब दोनों सदन सत्र चल रहा हो, यानी लोकसभा राज्यसभा जब चल, का सत्र जब चल रहा हो उस टाइम अध्यादेश ला सकते हैं, तो उस टाइम अध्यादेश नहीं ला सकते हैं। तो ये जो ऑप्शन है वो गलत है। अगला देखिए, यहाँ पे जब होगा कि जब दोनों दोनों अथवा किसी एक सदन का सत्र न चल रहा हो, तो ये हम लोग का जो है राइट ऑप्शन है। यानी जब संसद लोकसभा या राज्यसभा दोनों नहीं चल रहा हो और या दोनों में से एक नहीं चल रहा हो, उसी टाइम राष्ट्रपति अध्यादेश ला सकते हैं। यानी इसका right answer option two. Next question देखिए, नेक्स्ट में है कि राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्ति का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है। ठीक है, तो राष्ट्रपति के क्षमादान की शक्ति का उल्लेख जो है वो आर्टिकल 72 द्वारा किया गया है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कि राष्ट्र उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करने का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है। जब राष्ट्रपति का पद रिक्त होता है तो उपराष्ट्रपति कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते हैं, तो वो जो कार्य करते हैं उसका उल्लेख है वो किस अनुच्छेद में है वो बताना है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ 61, तो 61 द्वारा जो है क्या होता है, राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जाता है, जो कि पहले भी एक दो बार क्वेश्चन में बता चुके हैं। तो आपको बार बार इसको पढ़ना है ताकि अच्छी तरह से याद हो जाए। और 56 जो है वो राष्ट्रपति का कार्यकाल के बारे में बताता है, ठीक है। और 65 जो है वो उपराष्ट्रपति के रूप उपराष्ट्रपति जो है वो राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते हैं। यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। और 72 द्वारा क्या था, 72 द्वारा था राष्ट्रपति के क्षमादान की शक्ति, यानी इस क्वेश्चन का हो गया option number three. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन-कौन भाग ले सकते हैं। ठीक है, तो उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन-कौन भाग ले सकते हैं, तो देखिए यहाँ दिया है संसद के निर्वाचित और मनोनीत सदस्य, विधानसभा के सदस्य, विधान परिषद के सदस्य, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें जो है वो सिर्फ संसद के निर्वाचित और मनोनीत सदस्य ही भाग ले सकते हैं, यानी इसका ऑप्शन हो जाएगा वन। जबकि राष्ट्रपति के निर्वाचन में जो है वो मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते थे, लेकिन उपराष्ट्रपति में दोनों लेते हैं, और सिर्फ लोकसभा और राज्यसभा के। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में क्या दिया है कि राज्यसभा की अध्यक्षता कौन करता है। तो राज्यसभा की जो अध्यक्षता है वो उपराष्ट्रपति द्वारा किया जाता है, ऑप्शन नंबर वन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि भारत के उपराष्ट्रपति का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है। तो भारत के राष्ट्रपति का उल्लेख जो है वो 52 में किया गया था। अब इसमें पूछा गया है कि उपराष्ट्रपति का उल्लेख किस अनुच्छेद में है। तो देखिए हम लोग देखते हैं ऑप्शन सिक्स वन में जो दिया है आर्टिकल सिक्सटी, तो इसमें जो है वो राष्ट्रपति के शपथ का ग्रहण, शपथ ग्रहण के बारे में उल्लेख होता है। और सिक्सटी वन महाभियोग, महाभियोग का उल्लेख है, ठीक है, इसको बार बार हम लोग पढ़ रहे हैं। सिक्सटी टू जो है वो राष्ट्रपति का जो पद रिक्त होने पर चुनाव कराने का जो समय होता है, ठीक है, जो छः महीना का समय जो है, समय सीमा, राष्ट्रपति का पद अगर रिक्त हो जाए तो कितने दिन के अंदर चुनाव कराना चाहिए, ये सब के बारे में जो लिखा हुआ है वो आर्टिकल सिक्सटी टू में है। और सिक्सटी थ्री जो है ये उपराष्ट्रपति के बारे में उल्लेख है, यानी इस क्वेश्चन का जो है ऑप्शन फोर हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में है कि उपराष्ट्रपति चुनाव का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है। उपराष्ट्रपति चुनाव का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है। तो देखिए सिक्सटी थ्री जो है इसके द्वारा भारत के उपराष्ट्रपति, मतलब भारत में एक उपराष्ट्रपति होंगे उसका उल्लेख है, जो कि पिछला क्वेश्चन ही था। सिक्सटी सेवन जो है वो उपराष्ट्रपति का कार्यकाल बताता है, उपराष्ट्रपति के कार्यकाल के बारे में सिक्सटी सेवन बताता है। और सिक्सटी सिक्स जो है वो उपराष्ट्रपति के चुनाव के बारे में बताता है, ठीक है, यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन थ्री। और यहाँ पे फिफ्टी टू जो जी जो दिया है ये तो ये राष्ट्रपति के बारे में बताता है, यानी भारत का एक राष्ट्रपति होगा उसका उल्लेख फिफ्टी टू में है। इसका right answer option three. Next question देखिए, नेक्स्ट है कि राष्ट्रपति की उस वीटो शक्ति को क्या कहते हैं जिसमें वह संसद द्वारा पारित किसी विधेयक को अपने पास सुरक्षित रख सकता है। देखिए राष्ट्रपति के पास तीन प्रकार के वीटो शक्ति होता है, ठीक है, एक है पॉकेट वीटो, एक है निलंबनकारी वीटो, है एक है अत्यंतिक वीटो, ठीक है। तो पूछा गया है कि उस वीटो शक्ति के बारे में बताइए जिसमें वह संसद द्वारा पारित विधेयक को अपने पास सुरक्षित रख सकता है। तो इसका जो उल्लेख है वो वो आत्यंतिक वीटो के बारे में है। इस शक्ति को जो है कहते हैं अत्यंतिक वीटो शक्ति, यानी ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में है कि उपराष्ट्रपति के उस वीटो शक्ति को क्या कहते हैं जब वह किसी विधेयक को संसद में पूर्ण विचार हेतु लौटाता है, ठीक है, जब वो संसद में पारित विधेयक को पूर्ण विचार के लिए संसद में लौटा दिया जाता है राष्ट्रपति द्वारा, तो उसको किस उसका नाम कौन सा वीटो है वो बताना है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन वन हो जाएगा, यानी उसको कहते हैं निलंबनकारी वीटो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, <clears throat> नेक्स्ट में दिया है कि राष्ट्रपति के विश वीट, उस वीटो शक्ति को क्या कहते हैं जब वह विधेयक को न तो सहमति देता है विधेयक पे, न अस्वीकृत करता है और न ही लौटाता है, परंतु एक अनिश्चित काल के लिए उसे लंबित कर दिया जाता है। तो इस वीटो शक्ति को बोला जाता है पॉकेट वीटो शक्ति, ऑप्शन नंबर वन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये ये क्वेश्चन आप लोग से पिछले क्वेश्चन के टाइम पूछे थे। ठीक है, अगर आप लोग नहीं बता पाए तो देख लीजिए, यहाँ पे बताएंगे इसको। सबसे पहले राष्ट्रपति शासन किस राज्य में लगा था, ये क्वेश्चन पूछे थे आप लोग से। तो सबसे पहला राष्ट्रपति शासन जो है वो पंजाब में लगाया गया था 1951 में। ठीक है, इसका राइट आंसर ऑप्शन फोर। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आज के वीडियो का, इसमें था कि सबसे अधिक बार राष्ट्रपति शासन किस राज्य में लगाया गया, ये भी क्वेश्चन आप लोग से पूछे थे। तो देखिए सबसे अधिक बार जो है वो यूपी में राष्ट्रपति शासन लगाया गया, टोटल अभी तक दस बार लगा है। ठीक है, तो देखिए इसके बारे में डिटेल में बता रहे हैं। यहाँ पे सबसे अधिक बार देखिए दस बार यूपी में लगाया गया है, जो कि टोटल सत्रह सौ दिन तक रहा है। लेकिन अगर क्वेश्चन में पूछा जाए कि सबसे अधिक दिन तक राष्ट्रपति शासन किस राज्य में रहा है, तो वो पंजाब में रहा है। वो आठ बार में ही तीन पैंतीस सौ दस दिन तक राष्ट्रपति शासन लगा है और सबसे पहला भी पंजाब ही था, जो कि 1951 में लगा था। ठीक है, तो आज का वीडियो था। अगर आप लोग इस वीडियो का पीडीएफ लेना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप जो है वहाँ पे the educator लाइव बोल के चैनल से जुड़ जाइए, वहाँ आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएगा। ठीक है, धन्यवाद।